हेलो फ्रेंड्स, सभी को मेरा नमस्कार। आज आपका कीमती समय लेते हुए हम बताएँगे ब्लाउज़ की cutting कैसे की जाए। अब हम ब्लाउज़ की cutting बता रहे हैं फ्रेंड्स, और ये इस तरह से हमने एक बार पहले फोल्ड किया, अब दूसरी बार फोल्ड करने के बाद तो ये हमारा हो गया चार तय। चार तय हो चुका है इस कपड़े का। अब हम इसके करेंगे ब्लाउज की cutting किस तरह से। अब आप अपने अनुसार रख सकते हैं। और ये देखो फ्रेंड्स, हमने तीरा रख दिया छः इंच। छः इंच तीरा रखने के बाद हम तीरा है हमारा छः इंच। और अब हम ये जो लंबाई से नाप रहे हैं, यहाँ पे हमारे मुड्ढे मुड्ढे हैं हमारे सात इंच। आप सात इंच रखोगे तो अच्छा ही आएगा। और चेस्ट है हमारे दस इंच। आप अपने हिसाब से रखिएगा फिटिंग, लेकिन मैंने यहाँ इतनी रख दी। अब मेरी जो लंबाई है, लंबाई वैसे ब्लाउज की रहती है पंद्रह इंच, लेकिन मैं सोलह इंच रख रही हूँ। और यहाँ से भी मैं सोलह इंच रख रही हूँ। आप पंद्रह इंच रख करके तेरह इंच पे ब्लाउज बड़े आराम से बना सकते हो। तो मैंने कुछ इस तरह से फ्रेंड्स रख दिया। और ये मैंने एक गहरा मुड्ढे के लिए कट करने के लिए खींच दी लाइन, एक कम कम गहरे, यानी कि फ्रंट का जो होता है वो कुछ गहरा होता है। और ये मैंने गला रखा दो इंच पे चौड़ाई और एक पाँच इंच और एक साढ़े चार इंच। तो एक पाँच इंच, एक साढ़े चार इंच पे मैंने गला रख दिया कुछ इस तरह से फ्रेंड्स, और इसको इस तरह से डाल दे दिया। अब जो छोटा गला है वो मेरा बैक साइड का है, बड़ा गला मेरा फ्रंट का है। तो हमने कुछ इस तरह से लाइन कट कर दिया और यहाँ से ये भी कट कर दिया। इसको कट करने के बाद अब हम फ्रेंड्स इस तरह से हम इसको यहाँ से भी कट कर दिया। अब हमने कट कर दिया ये मुड्ढा, यानी कि आर्मोल। आर्मोल हमने कट किए, फिर हम एक पार्ट हम निकाल के रख देंगे और दूसरा हमारा, दूसरा पार्ट हमारा ये रह गया, यानी कि फ्रंट का रह गया, बैक साइड का हमने हटा दिया। बैक साइड का जब हमने हटा दिया तो हम फ्रंट के गला कट कर रहे हैं। गला कट करने के बाद अब हम मुड्ढे कट कर रहे हैं। मुड्ढे हमने थोड़े गहरे करके काटे और अब हम बीच से ही कट कर देंगे। बीच से कट करने के बाद अब हम चलते हैं आस्तीन कट करने। तो ये हमारा आस्तीन का कपड़ा कपड़ा है फ्रेंड्स, और इसको इस तरह से हमने फोल्ड कर लिया। फोल्ड करने के बाद हम इसको नाप लेंगे कि हमारा आठ इंच बैठ रहा। अब हमें जितनी आस्तीन चाहिए, यानी कि बाजू चाहिए, हम उसके ही अनुसार इसको कट कर लेंगे। अब हम इसको हम कट करेंगे।
कुछ इस तरह से। और तो हमारा ये, हम इसमें बच्चे भी डाल देंगे क्योंकि हमारा वहाँ तक बैठ पा नहीं रहा है तो हम बच्चे इस तरह से डाल देंगे। अब हम इस पर निशान लगाएँगे जो चुन भरे जाते हैं। चुन है हमारे, चुन हमारे साढ़े तीन इंच पे और लंबाई है इनकी पाँच इंच पाँच इंच पे हमने इसकी लंबाई रखी है। अब हमने यहाँ से भी पाँच इंच, दोनों सेम सेम रखनी है। और यहाँ पे ये मैं डेढ़ डेढ़ इंच का ले रही हूँ, ये मेरा डेढ़ इंच का है और इधर भी मेरा डेढ़ इंच का है। अब हम दोनों को आमने सामने रखेंगे। आमने सामने रखने के बाद अब हम डेढ़ इंच पे, ये डेढ़ इंच पे, आप मैं हाथ से बेशक कर रही हूँ लेकिन उंगलियाँ मेरी ये डेढ़ डेढ़ इंच की दूरी पे हैं। अब बैक पार्ट के हम लेंगे दो चुन, ये तो हो चुके हमारे। अब बैक पार्ट के हम दो चुन लेंगे, एक इस तरह से खींच ली हमने लाइन और पाँच इंच की फिर से वही जो मैंने आपसे बताया इस तरह से मैंने पाँच इंच के चुन है ये मेरे। अब इस तरह से प्लेटें डालेंगे हम इस तरह से और यहाँ भी इस तरह से और इस तरह से प्लेटें डालने के बाद हम चलते हैं मशीन के ओर। अब देखो फ्रेंड्स, हम ये सिल लाए और कंप्लीट करके ले आए हम इस तरह से, कुछ इस तरह से हमने सिलने के बाद इस तरह से अब हम कांधे जोड़ के लाएंगे, यानी कि आर्मोल। आर्मोल हम इस तरह से यहाँ सिलाई लगा देंगे और एक सिलाई हम यहाँ लगा देंगे। अब हम यहाँ पर लगा करके बाजू भी जोड़ लाएंगे। और देखो फ्रेंड्स, हमने यहाँ भी आज सिलाई लगा दी और यहाँ भी सिलाई लगा दी। अब फ्रेंड्स हम कुछ इस तरह से बाजू रख के जोड़ लाएंगे इधर से और इधर को। अब यहाँ पे इस तरह से करने के बाद और इस तरह से हम यहाँ फोल्ड कर देंगे, ठीक है। और हम बाजू भी जोड़ के ले आएंगे। अब देखो हमने बाजू भी जोड़ ली है, नीचे सिलाई भी लगा ली है। अब हमारी फिटिंग फिटिंग लगाने जा रहे हैं, लेकिन हम पहले एक घटवा एक बड़वा पट्टी आगे लगाएंगे गले पे और यहाँ से हम फिटिंग लगा लेंगे, यहाँ से भी फिटिंग लगा लेंगे। और फिटिंग यहाँ ये हम पट्टी लगाएंगे, एक घटवा एक बड़वा पट्टी। और अब हम चलते फिर मशीन के ओर, यानी कि फिटिंग उटिंग लगाने के बाद।
अब फ्रेंड्स हमने कुछ इस तरह से यहाँ भी निशान लगा लिया और यहाँ भी निशान लगा लिया। जितनी हमारी फिटिंग चाहिए हम उसके ही अकॉर्डिंग निशान लगाएँगे। और बाजू हमें रखनी है पाँच इंच की तो हम पाँच इंच पे निशान लगा देंगे। ये हमने कुछ इस तरह से निशान लगा दिया और सिलाई करने में कोई दिक्कत नहीं होगी। और हमने इधर भी बाजू पे निशान लगा दिया। और ये हमने निशान लगाने के बाद, निशान लगाने के बाद हम ये हमारी जो पट्टी है गले के लिए है उरेबी पट्टी, ये हम उरेबी पट्टी कट कर रहे हैं, इनको रख करके हम इस तरह से ही सिल लेंगे। और ये भी मैंने उरेबी पट्टी कट करी और यहाँ से भी उरेबी पट्टी कट करने के बाद कुछ इस तरह से हम गले के चारों साइड लगा के ले आएँगे। अब ये मैंने पट्टी बना दी। पट्टी बनाने के बाद अब हम इस पर गले पे कुछ इस तरह से रखते चले जाएँगे। रखते चले जाने के बाद यानी कि सिल देंगे कुछ इस तरह से। हमने ये इस तरह से ही सिल देंगे। और फ्रेंड्स, हमने कुछ इस तरह से सिल दिया। मेरी वीडियो पसंद आई हो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।